मित्रों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के The Hindu Analysis में। और आज के सत्र में जैसे कि आप सभी जानते हैं, हम प्रतिदिन की भांति संपादकीय के कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स को कवर करेंगे जो कि आपकी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। और मैं आपको आश्वस्त करता हूँ, इंश्योर करता हूँ, I ensure here that you will be benefited, आपको अवश्य लाभ होगा, क्योंकि हम इसमें आर्टिकल को वर्ड बाय वर्ड डिस्कस करेंगे, बिल्कुल तह तक जाएंगे और आपको समझाने का भरसक प्रयास करेंगे, अपनी तरफ से संपूर्ण उच्च स्तर का प्रयास करेंगे। तो चलिए सत्र में बने रहिए हमारे साथ और आगे सीखते रहिए। तो इसी क्रम में हम पहला टॉपिक लेते हैं। यहाँ पे देखो अ शॉर्ट फॉर साइंस, ठीक है, साइंस एंड टेक से upsc की बात करूँ तो साइंस एंड टेक का टॉपिक है। इसमें R and R and D, research and development पर जो बजटी आवंटन है उसमें वृद्धि की बात की गई है, उस सब पे चर्चा है कि क्या-क्या सुधार और होना चाहिए, उन्हीं संबंधित है, उसको हम डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट टॉपिक है और वर्ड बाय वर्ड बताऊंगा आपको और निश्चित रूप से आप इसे समझ पाएंगे। नेक्स्ट है और right reading of post cleavage political parties, ये पॉलिटिकली है तो इसको हम छोड़ेंगे। नेक्स्ट टॉपिक चलते हैं, और कौन है वो मैं बता देता हूँ आपको, दो तो हो गए। तीसरा है फायर एंड आइस। देखो ये इसमें ना लद्दाख संबंधित बात है कि लद्दाख आप यूटी जानते हो ना, यूटी बना था जम्मू कश्मीर से अलग होकर के, जो तत्कालीन राज्य था, पहले राज्य था ना जम्मू कश्मीर, तो 370 हट गया, उसके बाद वो यूटी बन गया, उसमें लद्दाख को अलग कर दिया। तो वहाँ से ना एजिटेशन की बात है, उसको हम देखेंगे। एक है ट्रेडिंग मोर विद इन एशिया। अब देखो इसमें कहा जा रहा है कि एशिया के ना अंदर व्यापार को अगर मजबूती दी जाए तो हमें काफ़ी लाभ हो सकता है, जो भी हितधारक है, ठीक है, कंट्रीज जो है, उसके बारे में चर्चा की, की गई है। क्योंकि जो आईएमएफ है ना, उसने कहा है कि वैश्विक व्यापार में कमी आएगी, मंदी आएगी, अभी पिछले महीने जनवरी के लास्ट में कहा है, तो उसको लेकर यहाँ पे चर्चा की गई है, इसको आप पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए हम अपने पहले आर्टिकल की स्टार्ट करते हैं, को स्टार्ट करते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। देखो अ शॉर्ट फॉर साइंस। अब देखो साइंस एंड टेक बताया मैंने आपको पहले ही, more funding for research must be made with easing of bureaucratic procedures. Bureaucratic होता है नौकरशाही प्रक्रियाएं। नौकरशाही प्रक्रिया मतलब मान लो कोई आवेदन कहीं आप देते हो, कोई पदाधिकारी देखता है, उसको आगे बढ़ाता है, तो उसमें जो कई बार ले, लेट लग जाता है या फिर कुछ ज़्यादा ही प्रक्रियाएं दिखा दी, दी जाती हैं, तो उस सबसे उस सबको सुगम बनाने की बात हो रही है। अगर उसको सुगम बनाते हैं ना, तो अगर मान लो आपने रिसर्च के लिए ज़्यादा पैसे दे दिए, रिसर्च के लिए आपने पैसे दिए बजट में, लेकिन आप इस प्रोसीजर को भी सुगम बनाओ, तभी कायाकल्प होगा, है ना, विस्तार होगा इसका, है ना, हमारा आर एन डी बढ़ेगा, रिसर्च एंड डेवलपमेंट। देखो किसी भी देश के लिए अगर साइंस एंड टेक की बात करो, विज्ञान की तो बात मैंने कर ही ली, डिफेंस की बात कर लो, या फिर आ, मेडिकल, किसी भी चीज़ की बात कर लो, अगर रिसर्च एंड डेवलपमेंट आपका मजबूत नहीं होगा ना तो कुछ भी नहीं होगा। तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो है बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, उस पर ज़्यादा ध्यान दिया ही जाना चाहिए, उसी के बारे में चर्चा है। चलो पढ़ते हैं।
The budget speech in the year preceding a general election. अब देखो बजट स्पीच अभी दिया गया इस साल में, जो कि जनरल इलेक्शन से पहले है, यूजुअली वन दैट, इसमें ये इस प्रकार का है that seeks to appease as wide a swath of society as possible. इसमें समाज के ना मतलब तबके को जितना संभव हो सके उतना संतुष्ट करने का प्रयास किया गया है। It follows that ministries that, इसमें देखो इसमें इसमें आप देख देखा जा सकता है कि मिनिस्ट्री जो that fund the bulk of research and development too would see a healthy jump in allocation. कि देखो जो मिनिस्ट्री को जो मतलब जो फंड करती है ना रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए जो पैसे देती है, उसमें काफ़ी मतलब हेल्दी जंप देखा गया है एलोकेशन में, मतलब स्वस्थ जंप देखा गया, बिल्कुल ज़्यादा एलोकेशन किया गया है। The ministry of science and technology has received an, देखो साइंस एंड टेक्नोलॉजी मंत्रालय को ना कितना मिला है, तो अमाउंट यहाँ बताया जा रहा है रिसीव्ड एन एलोकेशन ऑफ सोलह हज़ार तीन सौ इकसठ है ना, sixteen thousand three hundred sixty one point four two crore, इतने करोड़ इसको मिले हैं, ठीक है, ऑन पेपर। वो भी इम्प्रेसिव फिफ्टीन परसेंट इंक्रीज है ये पिछले साल से, पिछले एस्टिमेट से। However between twenty one twenty two and twenty two twenty three, दो हज़ार इक्कीस बाईस से दो हज़ार बाईस तेईस के बीच में मिनिस्ट्री ने थ्री पॉइंट नाइन परसेंट डिक्रीज भी देखा था, मतलब कमी हुई थी इसको आवंटन में। The bulk of the hike has gone to department of science technology. जो हाइक हुआ है ना, इसका बल्क कहाँ गया है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी विभाग को गया है, सात हज़ार नौ सौ पैंतीस दशमलव जीरो पाँच crore, up thirty two point one percent from last year, जो कि पिछले साल से thirty two point one percent क्या है, ऊपर है, ठीक। चलो उसके बाद क्या है, it was two six eight three point eight six crore for the department of biotechnology. Biotechnology कितना है, नॉमिनल हाइक है इसका थ्री पॉइंट नाइन परसेंट का। उसके बाद फिर five thousand seven hundred forty six point six one crore, one point nine percent hike है for the department of science scientific and industrial research के लिए, डी एस I R के लिए, ठीक है। The deep ocean mission, deep ocean mission की बात की जा रही है, जिसमें इंक्लूड क्या है, एमंग अदर कंपोनेंट्स डेवलपिंग और जो कि डेवलप क्या, देखो यहाँ पे देखो जो जिसमें डेवलप क्या किया जा रहा है, डीप सबमर्सिबल व्हीकल डेवलप किया जा रहा है, ठीक है। And the national research foundation have got substantially higher hikes, और नेशनल रिसर्च फाउंडेशन को भी ना हायर हाइक्स मिले हैं, ठीक है, पिछले साल की तुलना में। A sign that they are the centre's immediate focus, इसका मतलब क्या है, साइन मतलब संकेत, ये संकेत है कि वे ना केंद्र सरकार के बिल्कुल ध्यान वाले क्षेत्रों में से हैं। There are multiple references in the budget speech. इस बजट स्पीच में ना कई सारे रेफरेंसेज थे for investment in dedicated centres for excellence in artificial intelligence, artificial कृत्रिम बुद्धिमत्ता, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है, ठीक है, उसमें एक्सीलेंस के लिए।
Research initiatives to scale up technology to produce laboratory made diamonds. अब देखो लेबोरेटरी में मेड डायमंड्स बनाने के लिए और centre for research in sickle cell anaemia बीमारी है इसके मामले में रिसर्च के लिए, ठीक है। तो कहने का मतलब इसमें कई सारे रेफरेंसेस थे कि इसमें इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, इसके लिए डेडिकेटेड सेंटर, इसके लिए जो सेंटर बनेंगे ना इन बीमारियों के लिए, इन टेक्नोलॉजियों के लिए, उसमें इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। While while all of these efforts, वहीं ये सब जो एफर्ट्स हो रहे हैं could be spread out across multiple arms of government. ये जो डेवलपमेंट है ना, जो विकास है, जो पहल की जा रही है, ये ना हर एक भाग में होना चाहिए। None of the budgetary allocations, किसी भी बजटरी एलोकेशन में suggest a significant scale of basic research, किसी में भी बेसिक रिसर्च को के स्केल अप को सजेस्ट नहीं किया गया है, दिखाया नहीं गया है, ठीक है। As with previous governments, previous government की तरह the government too has not succeeded in increasing the percentage of spend on research and development. पिछली सरकार की तरह ये देखो, ये भी ना मतलब रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर ना परसेंटेज इंक्रीज करने में सफल नहीं हुई है। To beyond one percent of GDP, GDP के वन परसेंट से आगे बढ़ने में ये सफल नहीं नहीं हुई है। एक परसेंट से आगे तो बढ़ो आप, ज़्यादा खर्चा करो ना उस पर, लेकिन ये एक परसेंट से आगे बढ़ने को तैयार नहीं है। जीडीपी का हम एक परसेंट से ज़्यादा खर्चा रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर नहीं करेंगे। वाइल डिफरेंट कंट्रीज, वहीं दूसरे कई देशों की बात करें, define R and D spends variously, वो आर एन डी स्पेंड्स को ना काफ़ी प्रमुखता से लेते हैं। और rule of thumb suggest develop and technologically advance countries, जो कि विकसित और तकनीकी रूप से आगे देश हैं ना, एडवांस्ड जो देश हैं, वो more over two percent of their GDP on R and D, वे अपने जीडीपी का दो परसेंट से स्पेंड ओवर टू परसेंट, दो परसेंट से ज़्यादा या लगभग आर एन डी पर खर्चा करते हैं। एंड इंडिया, भारत की बात करूं, according to a 2022 estimate by the Global Innovation Index, global वैश्विक नवाचार सूचकांक बोलते हैं ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स को हिंदी में, इसकी बात करें इसके हिसाब से तो भारत ने पता है जीरो पॉइंट सात परसेंट पे था, है ना, मतलब आर एन डी पर खर्चा करने में, despite being among the world's largest producers of scientific literature, जो कि है ना दुनिया का सबसे मतलब साइंटिफिक लिटरेचर का सबसे बड़ा प्रकाशक है ये, उत्पादक है ये, ठीक है, फिर भी जीरो पॉइंट सात परसेंट ही खर्चा कर रही है, तो ये एक समस्या है, तो इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। While funds are not the only challenge, देखो बाबू चैलेंज की यहाँ पे बात हो रही है कि फंड तो है ही एक समस्या है ना, अर्थ होना चाहिए अच्छा, पैसे होंगे तभी आप ध्यान लगा पाओगे उस पर, सही से काम, इक्विपमेंट आपके पास आ पाएंगे, आपके पास ना मतलब रिसोर्सेज आ पाएंगे। लेकिन कहा जा रहा है funds are not the only challenge, funds he challenge नहीं है रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, और भी हैं। The lack of significant raises across departments so that the absorptive capacity of scientific institution in the country is limited. इनका जो ना मतलब कैपेसिटी है ना साइंटिफिक इंस्टीट्यूशन की, वो लिमिटेड है, सीमित है। मेजर चैलेंज जो है वो रिसर्च स्कॉलर के लिए क्या है, not getting promised funds. Research scholar जो है मतलब जो अनुसंधान करते हैं, जो विद्वान, उनको ना जो वादे किए गए फंड हैं वो नहीं मिल पा रहे हैं टाइम पर, और जो मतलब उन्हें वादा किया जाता है कि इतना फंड आपको मिलेगा, पैसे नहीं मिल पा रहे हैं। And wait for the quality equipment required by the researchers, और जो क्वालिटी इक्विपमेंट है, अच्छी गुणवत्ता वाले उपकरण है, वो नहीं मिल पा रहे हैं, टाइम लग रहा है उसमें। Continue to be mired in a maze of bureaucratic whimsy. अब देखो मतलब यहाँ पे कह रहा है कि जो ब्यूरोक्रेटिक जो है ना व्हिम्सी है ना, मतलब अभी मैंने आपको बताया था कि अगर मान लो मैंने बताया था कि जो नौकरशाही की प्रक्रियाएँ हैं अगर वो आसान हो जाए, अगर वो क्या हो जाए, सुगम हो जाए, तो क्या होगा, कई सारी काजें कामें जो है आसान हो जाएंगी। तो वही यहाँ पे कह रहा है कि जो नौकरशाही का जो चक्रव्यूह है ना, उसमें इसका फंसना जारी है इन लोगों का, ये सही से व्हिम्सी को चक्रव्यूह आप बोल सकते हो, ठीक है, उसकी मतलब उसमें फंसे रहते हैं। The bulk of research continue to be funded by government and the participation of private sector has grown only incrementally, ठीक है। अब देखो यहाँ पे कहा जा रहा है कि रिसर्च जो है ना वो गवर्नमेंट द्वारा फंडेड होने चाहिए कंटिन्यू लगातार, और पार्टिसिपेशन जो प्राइवेट सेक्टर का है ना वो मतलब इंक्रीमेंटली, वो मतलब लगातार बढ़ा है। In the next few years, अगले मतलब फ्यू ईयर्स की बात हो रही है, अगले कुछ वर्षों में, ठीक है, in the next few years the government, देखो अगले कुछ वर्षों में the government must not only increase the size of the funding pie, सरकार को बस फंडिंग पे ध्यान नहीं देना, but also is the procedures, आपको ना प्रक्रियाओं को भी सुगम करना है, to make the efficient, to make the most efficient use of it, ताकि इसका आप सही ज़बरदस्त यूज कर सको। देखो आपको सुविधाएं तो मजबूत करनी ही है, ठीक है, आपको फंडिंग भी अच्छी करनी है, आपको उचित माहौल देना है, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा देना है, तो आप जब सब सुविधाएं दो, दोगे तभी तो अच्छा वो डेवलप कर पाएगा, ठीक है। तो यही है, खासकर जैसे आप मान लो आप परीक्षा की तैयारी करते हो, आप सब कुछ पर ध्यान देते हो तभी तो आप आगे बढ़ पाते हो। तो कहने का आशय यहाँ पर वही है, अगर हम सही तरीके से ध्यान देंगे तो डेफिनेटली रिजल्ट जो होगा ना वो हमारे पक्ष में होगा, रिजल्ट गुड होगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि इसमें जो आर्टिकल में मैंने आपको बताया, ठीक है, और साथ ही मैं बता दूं आपको कि मान लो मैं वर्ड जो है वो अलग से नहीं लिखाता हूँ, अगर मान लो आर्टिकल के बीच में मैं वर्ड बताता हूँ, उसका मोटिव ये है, अगर मैं बीच में आपको वर्ड बताऊंगा ना तो आप उसको आसानी से रिलेट कर पाएंगे, आसानी से समझ पाएंगे। इसलिए मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप एक नोटबुक लेकर के, एक कलम लेकर के अवश्य बैठा करें, ताकि आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो काफ़ी अच्छी हो सके, आप इन्हें अच्छी तरह से समझ सकें और आपका ज्ञानवर्धन उचित तरीके से हो सके, ठीक है। तो आप अपनी तैयारी में लगे रहिए इसी उत्साह के साथ, निरंतरता के साथ, ठीक है। और हमारा सत्र आपको कैसा लग रहा है अवश्य बताएं। और बाकी आ, फिर कल मिलते हैं नए सत्र में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, लेकिन उससे पहले अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर तो अवश्य ही करें। तो तब तक के लिए, अर्थात कल तक के लिए आज्ञा दीजिए और कहिए नमस्कार। Thank you.